तो स्मैकडाउन का इस हफ्ते का एपिसोड समाप्त हो चुका है। स्मैकडाउन के एपिसोड में कई सुपरस्टार एलिमिनेशन चेंबर में अपनी जगह बनाई है। मेन इवेंट में द रॉक रोमन रेंस का सेगमेंट देखने को मिला और रॉक प्रोमो देते हुए कोरिडोर्स की धज्जियां उड़ाते दिखाई दिए। इसके साथ ही खतरनाक सुपरस्टार ने स्मैकडाउन का हिस्सा बनाया गया है। आइए दे, ज़्यादा देरी न करते हुए इस हफ्ते के स्मैकडाउन के रिजल्ट्स में एक नज़र डालते हैं। तो स्मैकडाउन की शुरुआत होती है Kevin Owens versus Dominik Mysterio के मैच से for the elimination chamber qualifying match था। केविन ओवेंस ने डोमिनिक मिस्टीरियो के खिलाफ मैच में दिखाई को मिला। डोमिनिक ने इस मुकाबले में केविन ओवेंस की कड़ी चुनौती के पेश किया। एक जबरदस्त मुकाबला देखने को मिला। जल्द ही आर ट्रूथ रिंग साइड पर नजर आए। उन्होंने इस बार भी अपने प्रतिद्वंदियों की हालत खराब करने के बाद ट्रूथ ने स्टील चेयर मांगा। ट्रूथ as a champion steel chair लेकर जरूर आए, लेकिन वह डोमिनिक मिस्टीरियो को स्टील चेयर देने के बजाय इस पर बैठ गए जल्दी। लेकिन उसने डोमिनिक मिस्टीरियो को सुपर किक जड़ा। इसके बाद केविन ओवेंस ने जजमेंट डे मेंबर पर पॉपअप बॉम्ब हिट करने के बाद पिन करते इस मैच में जीत हो गई और केविन ओवेंस जो है बन चुके हैं एलिमिनेशन चेंबर का हिस्सा। एंड सेकेंड मैच की बात करते हैं Zelina Vega versus Tiffany for the women's elimination chamber qualifying match. दोनों सुपरस्टार एक दूसरे पर हमला करके मैच में दिखाई दिए, कंट्रोल हासिल करने के लिए कोशिश करते हुए दिखाई दी। जल्द ही जेलिना ने टिफनी को रिंग से बाहर कर दिया और जो है अपने कुछ बेहतरीन मूव्स का इस्तेमाल करके उनकी हालत ख़राब करने की कोशिश की। ब्रे और फिर एल डब्ल्यू ने एरीना को एंट्री की और वो दर्शकों के मौजूद लिगाडो डेल फैंसमा को मैच में दखल देने से रोकने के लिए आए हुए थे। अंत में जेलिना वेगा ने रिंग साइड पर मौजूद इलेक्ट्रल लोपेस पर हमला कर दिया और जल्द ही वो रिंग में गई। वहां टिफनी स्ट्रैटन तैयार थी। उन्होंने जेलिना पर अटैक करके अपने टॉप रोप से मूव देखकर वुमेन्स एलिमिनेशन चैम्बर में अपनी जगह बनाई और टिफनी स्ट्रैटन इस तरह से जीत हासिल की। नेक्स्ट मैच की बात करते हैं Authors of Pain versus Xavier Bernal and Beau Morrissey. जी ये दोनों एनएक्सटी के सुपरस्टार ने आज जो है सामना किया ऑथर्स ऑफ पेन का। मैच की शुरुआत में ऑथर्स ऑफ पेन ने अपने प्रतिनिधित्व को जबरदस्त हमला कर दिया। जल्द ही अपने superstar super cold died neck breaker देके सबमिशन करते हुए इस मैच में आसानी से जीत दर्ज करा ली। एक और जो मैच हमें देखने को मिला Logan Paul versus the Miz for the elimination chamber qualifying match. The Miz ने लोगन पॉल को शोल्डर टैकल देकर गिराया। जल्द ही लोगन ने मिज को फ्रॉक स्लैप देने के बाद रेडिंग मूव लॉक्स देने के पिन करने का नाकाम कोशिश की। इसके बाद लेस्टर ने पॉल पर ज़बरदस्त हमला करके उनकी हालत ख़राब कर दी। थोड़ी देर बाद यूनाइटेड चैंपियन ने फाइट बैक करते हुए द मिज में दबदबा बना लिया। इसके बाद इन दोनों सुपरस्टार के एक दूसरे पर बुरा हाल करने दिखाई दिए, लेकिन दोनों ही हार मानने के लिए तैयार नहीं थे। इस मैच में अंतिम पलों में लोगन पॉल ने अपने साथी से ब्रास नकल लिया, लेकिन द मिज ने उन पर हमला कर दिया। जल्द ही लोगन ने मैच में कंट्रोल हासिल किया और मिज को पंच जड़ने के बाद सकल क्रॉसिंग फिनाले देकर पिन करते हुए इस मैच में जीत हासिल की और अपनी जगह बना ली है एलिमिनेशन चैम्बर में। नेक्स्ट मैच की बात करते हैं, नायोमी वर्सेस एल्बा फायर का मैच देखने को मिला for the elimination chamber qualifying match. Alba Fyre जो है सतोजी की जगह ली, सतोजी क्योंकि वहाँ इंजर्ड थी, इसके कारण एल्बा फायर को यहाँ मौका मिला। एल्बा फायर ने नायोमी पर दबदबा बनाने की कोशिश की। जल्द ही फायर ने रेफरी को बहम देने की मिली और आयला ड्रोन ने नायोमी पर अटैक कर दिया। थोड़ी देर बाद जो है नायोमी ने मैच में वापसी की और रिंग के अंदर बाहर उन दोनों जगह अपने प्रतिनिधि पर हमला करती दिखाई दी। अंत में नायोमी ने आयला ड्रोन पर अटैक करके उनके ऑपरेशन से गिराया और फिर जल्दी फायर ने सबमिशन जकड़ कर टैप आउट करते हुए वुमेन्स एलिमिनेशन चैम्बर में जगह बना ली। And time for the main event, हमें स्मैकडाउन मेन इवेंट में रोमन रेंस और द रॉक का सेगमेंट देखने को मिला। रोमन रेंस ने कहा कि आज बड़ी रात है और वो इसे बर्बाद नहीं करना चाहते। रोमन्स ने दावा किया कि आज की रात ऐसा ऐतिहासिक होने वाली है और जल्द ही बड़ा ऐलान करते हुए कहा कि द रॉक ने ब्लड लाइन को ज्वाइन किया है। रॉकी अरीना में एंट्री करते हुए दिखाई दिए। द रॉक ने वहां आने के बाद फुल हील मोड में क्राउड पर निशाना साधते हुए दिखाई दिए। रॉक ने कहा कि फैंस को उनका यह रूप सालों से देखने को नहीं मिला था। पीपल्स चैंप ने आगे कहा कि फैंस के पास उनका रोमन रेंस के खिलाफ मैच देखने को मौका था, लेकिन उन्होंने मौका हाथ से जाने दिया। इसके बाद उन्होंने कोडी रोड्स को स्पॉट देने के लिए फैंस को तंग कसा। उन्होंने फैंस से पूछा कि कोडी की कहानी क्या है। द रॉक ने कहा कि कोडी रोड्स पिछले साल रेसलमेनिया में रोमन रेंस से हार गए थे और उन्हें रीमैच चाहिए। उन्होंने आगे कहा कि चीज़ों इस तरह काम नहीं करती है। जल्द ही रॉक ने दावा किया कि सुनिश्चित किया कि अमेरिकन नाइटमेयर को एक बार फिर रेसलमेनिया में हार मिलेगा। अंत में द रॉक ने अपना famous dialogue you on what the Rock is cooking बोला। हालांकि उन्होंने डायलॉग में रॉक की जगह द ब्लड लाइन शब्द का इस्तेमाल किया और इस तरह ये सेगमेंट ख़त्म हुआ। और अब जो है कोडी रोड्स की जो है रोड टू रेसलमेनिया की जो राह है उसमें रोड़ा बनते दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे द रॉक भी। अब आगे क्या हो रहे हैं आने वाले सप्ताह में हमें देखने को मिलेगा, तो मिलते हैं आगे। Thanks for watching and kindly subscribe to my channel Wrestle Techdown. Thank you.